साथ शरीया काल जे सारे आनू स्वागत कर दियां मैं तो होड आपने चैनल मैंत विद सुमन प्रीत कौर ते मैं आँ सुमन प्रीत कौर ते आज दी एस वीडियो दे विच असी बेसिक जीके दे ना रेलेटिड कोज इंपोर्टेंट MCQ दा मौक टेस्ट टू करन जा रहे हैं स्वागत करने चैनल मैं तूरी सिसरेय ऐनू स्वागत हुट ट्रीकूर ना रेलेटिड काल ना लीडिए bishop ऊसुमन फते विच जीके दे तो होड देलीमागत कर चुक जो तुस्य पहल्ला हो ना जह करो नहीं देख्या तो उस्नू भी करोर करो क्योंकि जेकर तुसी पंजाब दे किसे वी competitive exam दी त्यारी करें हूँ ता basic हरेक दे लई ही बहुत जादा important है इस करके इस वीडियो नूँ पूरे त्यान देनाल देखना ते especially जेडे student FCI दे exam दी त्यारी करें है जे में कि तो अनूँ पता है तो अनू basic ही पुछिया जाना है ते जो आसी आज दी इस वीडियो देविच करें है mock test देविच ता तुसी basic दा mock test पुल के वी ना छड़ना क्योंकि एक के question तो अडेले बहुत जादा important होन वाला है ता जादा time waste ना कर दे होए असी आज दी ये वीडियो स्टार्ट कर दे है जे करता अनू वीडियो चंगी लगे ता प्लीस वीडियो नू लाइक कते शियर जरूर कर देना हाँ जी जिनना वी हो सके जेडे वी student FCI watchman जाँ फिर पंजाब दे किसे वी competitive exam दी त्यारी कर रहे ने जि मैंकि तो अनू पता है ऐसी basic level तो लेके high level तक दी study दी त्यारी करवाने या तो इसे लई चैनल नू बाद तो बाद शियर किता जावे क्योंकि हार एक competitive exam नू मौकर रखके ही तो अनू त्यारी करवाई जान दी या तो इलावा हार एक job दिना related तो अनू लगतो official notification दित्ती जान दी या कोई भी fake video fake notification तो अनू नहीं दित्ती जान दी इस करके तुसी notification bell ते भी on कर लो तां जो किसे भी website ते official notification ओन दिया तो अनू time to time उसदा पता लगदा रहे ठीके जी तां जादा time waste ना कर दे हो यासी आज दिये video स्टार्ट कर दे है जे करता आनू वीडियो चंगी लगेता प्लीज वीडियो नू लाइक कते शियर जरूर कर देना Question number 1 खुद्रत जा मनोख दुवारा बनाए गए अर्थवान पदार्थ जो मनोख दिया लोडा दी पूर्ती कर दे हन उनना नू की किहा जान दाए खुद्रत जा मनोख दुवारा बनाए गए अर्थवान पदार्थ जो मनोख दिया लोडा नू पूरा कर देया उनना नू साधन किहा जान दाए मनुखी बुद्धी ग्यान ते कामकारंधी कुशलतानू मनुखी साधन किहा जान दाए ओफ्शन नमबर बी जा राइट आंसर मनुखी साधन किहा जान दाए सानू वड्डी मात्रा वेच मच्छिया, मोती, कोगे, शिप्पिया अते हीरे जवाहरात किथों प्रापत हुन देया राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर ए सुमुंदर विचों समुंदर दे विच्चों मच्छियां, मोती, कोगे, सिप्पियां अते हीरे जवाहरात आज सानुए समुंदर तो प्रापत हुन देया ठीके तुसी याद रखना Next question Right answer is option number B, Japan ने Next question जेडे साधन मजूद ता हन, पर हले ता कोणा दी कोई वर्तो नहीं हुई, केडे साधन खवोंदिया हांजी जेडे साधन मजूद ता हन, पर हजे ता कोणा दी वर्तो नहीं हुई, ओना नुँ सम्भा आवित साधन केहा जान्दा है Option number B is the right answer Next question पेट्रॉलियम, कोला, अबरक, मैगनीज के इस तरान्दे खने जेपदार्थ हन हांजी पेट्रॉलियम, कोला, अबरक, मैगनीज, एँ है आ ता तूखने जेपदार्थ हन, option number C is the right answer अ ता तूखने जेपदार्थ Next question ता तूखनेजपदार्थ केडे केडे हन हांजी ता तूख नेजबदार्थ केड़े केड़े आन ता तूख नेजबदार्थ लोहा तामबा चांदी ठीके ए उपरोकत सारे ही ता तूख नेजबदार्थ आन इस्तो इलावा सोना अते अलुमीनियम भी ता तूख नेजबदार्थ आन लोहा तामबा चांदी सोना अते अलुमीनियम ए ता तुख नेजपदार्थान ते आता तुख नेजपदार्थ केड़ेया पेट्रोलियम, कोला, अवरक, मेगनीज नेक्स्ट गोशन नेक्स्ट गोशन जहे साधन जिन्नादापंडार निस्चीत है अते एक बारी खतम होणते दुवारा प्रापत नहीं होणगे उन्णनू की किहा जान्दाई राइट आंसेर एजी ओफ्षन नमबर बी मुक्कन योग साधन हाँजी ओवले साधन जेडे निस्चीत हन जानिक एक बारी खतम होणते दुवारा प्रापत नहीं होणगे उन्णनू मुक्कन योग साधन केहा जान्दाई नेक्स्ट गोशन मनोखा अपणिया आर्थिक जा होर गती विदियां केस साधन दे उपर करदा है हाँजी मनोखा अपणिया आर्थिक जा होर गती विदियां पूमीदे उपर करदा है ओफ्शन नमबर डी जा राइट आंसर ठीके ए तुसी याद रखना नेक्स्ट गोशन पार्थ दे कॉल खेतर फाल दा किन्ने प्रती साथ राकवा विजाई हीट है हाँजी पार्थ दे कॉल खेतर फाल दा किन्ने प्रती साथ हीज राकवा वा जेड ओहो विजाई दिया थे थामा थे खाले पार्थ दिया तुसी आली पर्शेंट पार्थ दा राकवा वा जेड विजाई हीट है नेक्स्ट गोशन पार्त दा किन्ने प्रतिशत पाग मैं दाननी है? हाँ जी पार्त दा किन्ने प्रतिशत पाग जड़ा मैं दान दे हेठामा राइट आंसर एजी ओफ्शन नमबर बी तर ताली प्रतिशत पार्त दा तर ताली प्रतिशत पाग मैं दानना दे हेठामा मैं दाननी है ठीके, नेक्स्ट गोशन, फसलां ते पौध्धे उगो अनवास्ते केडा साधन जरूरी साधन, हांजी फसलां ते पौध्धे उगो अनदे लई, केडा साधन इन्ना दे विच्चों बहुत ज़दा जरूरी हा, राइट आंसर अजी ओफ्शन नंबर C, मिट्टी साधन, लेक्स्ट गोशन, गंगा ब्रह्म पुत्तर दे डेलट विच्चों जरूरी साधन, नेक्स्ट गोशन, गंगा ब्रह्म पुत्तर दे डेलट देलट Wool बहुत ज़दा जरूरी हा, राइट आंसर अजी ओफ्शन नमबर C, सुन्दरी नाम दा रॉख्खा ज़दा, यह ज्यादा पाया जन्दावा नेक्स्ट गोशन काली मिट्टी केडी फसल लई बहुत टुकमिया हांजी काली मिट्टी केडी फसल दे लई बहुत ज्यादा टुकमिया राइट आंसर है जी ओप्शन नंबर बी कपादी फसल दे लई कपादी फसल दे लई काली मिट्टी बहुत ज्यादा टुकमिया जंगली जीब्बान लई पार्ती बोड दी स्थापना कदों कित्ती गई सी हाजी जंगली जीब्बान दे लई पार्ती बोड दी स्थापना 1921 विचे कित्ती गई सी ओफ्षिन नमबर A is the right answer जंगली जीब्बान दे लई पार्ती बोड दी स्थापना 1921 विधे विचे कित्ती गई सी नेग्स्ट गोशन रेगुर जांक बाह मिट्टी देश दे कॉल खेत्तर फाल दा किनने प्रतिशत है रेगुर जांक पाही मिट्टी देश दे कॉल खेत्तर फाल दा 16.6 प्रतिशत पाग जंगलां दे हेठा राइट आंसर है जी ओप्शन नमबर डी लागपाग बाई पॉइंट तिन प्रतिशात जंगलां दे हेठा श्याली प्रतिशात विजाई दे हेठा अते तर्ताली प्रतिशात मैंदानिया ठीके एवी तुसी याद रखना नेक्स्ट गोर्शन केड़ा खनेजपदार था लोहा आते स्टील बनो अनदे काम होंदा है हाँ जी इनना दे विचों केड़ा खनेजपदार था जेड़ा लोहा आते स्टील बनो अनदे काम होंदा है राइट आंसेर है जी ओफ्शन नमबर C मैंगनीज हाँ जी मैंगनीज खनेजपदार था जेडा लोहा आते स्टील बना ओंदे काम ओंदाए नेक्स्ट गोशन केडी कच्ची ता आत तो अलुमीनियम बना याजान दाए राइट आंसेर है जी ओप्शन नंबर बी बक्साइट हाँ जी बक्साइट ता आता जेडी कच्ची ता आता येदे तो अलुमीनियम बना याजान दाए तुसी याद रखना नेक्स्ट गोशन संसार्दा साब्तों बाद सूना पैदा करन वाली देश केडा है हांजी संसार्दा सब् 나오는 पाल सोना केड़ा देश पैदा करदाए? राइट अंसर है ऑफशन नंबर बी दखनी अफरीक्या दखनी अफरीक्या िद्धा देशा संसार्दा जड़ा सब क hacen है? Next Euro कोले दिया चार किसमा विच्चों केडी किसम सब्तों वदिया अते केडी सब्तों माडी मननी जान दिया हां जी कोले दिया चार किसमा हुं दिया ने ठीक है केडिया केडिया हुं दिया ने तुसी सारे ने कमेंट बॉक्स दे विच जरूर लिखनिया ते इनना दे विच्चों केड़ी किसमा जड़ी साप्तों बदिया अते साप्तों माड़ी मननी जान दिया ठीके ए तुसी याद रखना next question तारल सुना केड़े कनेजब दार्थनू केहा जान दा है हाँ जी तारल सुना केड़े कनेजब दार्थनू केहा जान दा है राइट आंसेर है जी ओफ्शन नमबर C, पेट्रॉलियम जाँ खनेज तेल ने, तरल सुना, पेट्रॉलियम जाँ खनेज तेल नू केहा जानदा है जदों भी कोई खनेज तेल ना, खूँ खोद देया जानदा है, ता सबतों उपर केड़ी ग्यांस ही कठी होई मिल दी है वेरी इंपोर्टन कोशन राइट आंसेर है जी ओफ्शन नमबर B, कुदर्ती ग्यांस जदों भी कोई खनेज तेल दाखू, खोद देया जानदा है, ता उच देविच सबतों उपर जेड़ी ग्यांस मिल दी है और कुदर्ती ग्यांस मिल दी है पार्त देविच सबतों बाद सोना केड़े राज दे मिल दा है पार्त देविच सबतों बाद सोना केड़े राज दे मिल दा है संसार देविच सबतों बाद कुदर्ती ग्यांस पैदा करन वाला देश केड़ा है संसार देविच सबतों बाद कुदर्ती ग्यांस पैदा करन वाला राज संजोक्त राज अमेरीका है option number a is the right answer next question संसार विच सबतों बाद कुड़ाः पैदा करन वाले देश दा ना दसो हांजी अग्ये से सोना केड़ा केड़ा करदा सिगा दखनी अफ्रीका पर होना सी गाल कार रहे हैं कोले भी, कोला पैदा करने वाला देशा एड़ा, ओ है संजोक्तराज अमेरिका, ते संजोक्तराज अमेरिका ही साब्तों वाद गुदरती ग्यांस पैदा करने वाला भा, एवी तुसी याद रखना, जुरेनियम, थौरियम, वैरियम, लीथियम किस परकार देखने हैं जाना, हाँ जी जुरेनियम, थौरियम, बैरियम, लीथियम एक एड़े परकार देखने हैं जा, राइट आंसर है जी ओफ्शन नबर बी परमानु खने जा, जुरेनियम, थौरियम, बैरियम ते लीथियम, परता पोरे संसार्दी पुरे संसार्दी पान्विजली पेदा करता है। नेक्स्ट गोशन चाह कौफी शूक्त क किसके समधियां फसलना हैं? Right answer है जि आफ्शन शूक्त बंबर बी पे फसलना हैं? चाह कौफी शूक्त क नेक्स्ट कोशन Next question सापतो ब्द चावल पैदा करन वाले देश ना नाम दस सौ Right answer है जि आफ्शन बे चीन सब तों बद चावल पैदा करनवाला देशा चीन Next question मक्की दे पौदे दी उतपती केडे देश तो हुई है हांजी मक्की दे पौदे दी उतपती संजोक्त राज अमेरीका तो हुई है Option number D is the right answer Next question कनक दी पैदावर लई संसार वेच पार्त दा किनमा स्थान कनक दी पैदावर दे लई संसार दे विच पार्त दा दूच्चा संथान Option number B is the right answer कनक दी पैदावर दे लई संसार विच्चों पूरे संसार विचों पार्त दा दूज़ा स्थाना तुसी याद रखना नेक्स्ट गोशन पार्त दा केडा राज पटसंदी पैदावर विच पहले स्थान तेया राइट आंसर है जी ओप्शन नबर डी पच्छमी बंगाल पार्त दा दा एखो जेहा राज जेडा पटसंदी पैदावर विच पहले स्थान तेया नेक्स्ट गोशन कॉफी दियो तो पती जान जनम केडे महादीपतों मन्या जन दाए राइट आंसर है जी ओप्शन नबर डी अफ्रीका केडे देश दी लंबे रेशे वाली कपा संसार पार विच पर सिद्ध है राइट आंसर है जी ओप्शन नबर डी मिसर मिसर देश दी लंबे रेशे वाली कपा संसार पार विच पर सिद्धा नेक्स्ट गोशन असाम प्रांत पार्त दी केड़े किन्ने प्रतिशत चा पैदा करदा है हाँ जी असम प्रांत आजिड़ा एहे पार्त दी किन्ने प्रतिशत चा पैदा करदा है राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर ही अकवंजा प्रतिशत अक वंजा प्रतिशात कजडी चावा एहे असम पैदा करदाए ठीक है नेक्स्ट कोशन पंजा वेच रेल देट अब बिबनो अनदा कार खाना कित्थे इस देता है उमीद करदीएं कि इस कोशन दा अंसर तो अनुसारे नू पता होगा राइट आंसर आजी ओफ्शन नंबब बि का पूर्थला नेक्स्ट कोशन आर्थिक विकास दा इंजण किस नो केहा जांदाए उध्योगा नो केहा जांदाए अप्शन नंबब बिजा राइट आंसर नेक्स्ट वोशन सूती कपड़ा उद योग लई किस तरांदा मौसम ठीक रहनदा है हाँजी सूती कपड़े उद योग दे लई केड़ा मौसम ठीक रहनदा है राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर सी सिला सिल्ला मौसमा जेड़ा है ही ठीक रेंदा है सूती कपड़े दे दियोग लिए नेक्स्ट वोर्शन पार्त विच सरकारी खेतर दे किसे दो उद योगा ने ना लिखो हाँ जी पार्त दे विच सरकारी खेतर दे कोई दो उद योग लिखने जेड़े सरकारी है राइट आंसर आजी, ओप्शन नमबर ए पार्त हैवी इलेक्टरीकल्स अते रेलकोच फैक्टरी का पूर्थला ए दोसरकारी उद्योगा पार्त नहीं, ठीके ए भी तुसी याद रखना नेक्स्ट गोर्शन, उद्योगदां ग्रेजी शव्द की है राइट आंसर आजी, ओप्शन नमबर बी, अंडस्टरीज, इंडस्टरीज उद्योगदां ग्रेजी विच अन्वादा, ठीके नेक्स्ट गोर्शन, कपड़ा चाह ते खांड, किस ते अधारित उद्योग हान राइट आंसर आजी, ओप्शन नमबर बी, खेती अधारित, कपड़ा चाह ते खांड, खेती दे अधारित उद्योगा नेक्स्ट गोर्शन, कच्चे माल लई जानवरां ते अधारित उद्योगां दे नाम लिखो आजी, एड़े कच्चे माल दे लई जानवरां ते अधारित उद्योगां दा नाम किया राइट आंसर आजी, ओप्शन नमबर डी उप्रोकत सारे डेरी उद्योग, चमडा उद्योग ते कपडा उद्योग, जानी के रेशो मत यहन कपडा उद्योग दी विचायां दिया ठीके, एड़े उप्रोकत सारे एक अच्चे माल लई जानवरां ते अधारित उद्योगां next question इसकार जाँ एजांसियां दुवारा लगाई गए उद्योग गाणूं केडे उद्योग दा ना दित्ता जानदा है right answer है जी, जाड़े सरकार दुवारा उद्योग लाई जानदे या तो उन्याँ नूण सरकारी उद्योग दा नाम दित्ता जानदा है एस करके option number D is the right answer सरकार जाएस दियाँ एजांसियाँ दुबारा लाए गयोद योगणू सरकारी उद योगदा नाम जित्ता यंदा नेक्स्ट गोश पार्त वेच हवाई जो हजबन आणदे मोख केंदर दसो पार्त वेच हवाई जो हजबन आणदे मोख केंदर उपरोकत सारी option number D is the right answer बंगलार वियाँ लखनाओ ते कानपुर एत नए याजडे पार्त वेच हवाई जो हजबन आणदे मोख केंदर आणदे नेक्स्ट वर्श जिन्ना दे विच मजदूरा दी गिनती बहुत जाधा हुन दिया अते पुझी दी लागत वी पांच क्रोड तो बदेरे हुन दिया ओन्ना नू बड़े पैमानने दे योग केया जानदा है option number B is the right answer नेक्स्ट वोईशन पार्त दी सिलिकॉन काटी केडे शहर नू केहा जानदा है हाँजी पार्त दी सिलिकॉन काटी बंगलोर नू केहा जानदा है option number C is the right answer नेक्स्ट वोईशन कंप्यूटर दा निर्मान किस देशतों शुरू हुया हाँजी कंप्यूटर दा निर्मान केडे देशतों शुरू हुया जी राइट आंसर है जी option number B USA नेक्स्ट वोईशन लोहाई स्पात दुयोग दा चंगा सुवाद कारन लेई पार्त सरकार दुवारा हाँजी इत्थे प्रवांध ओना सी प्रवांध ठीके लोहा इसपात दुयोग दा चंगा परवंध कारन लेई पार्त सरकार दुवारा केडी संस्थादी स्थापना कित्ती गई राइट आंसर है जी option नमबर ए स्टेल अथोरिटी उफ ईंडिया स्टेल अथोरिटी ओफ इंडिया दी शुरुवात पार्थ सरकार दुवारा कित्ती गई सीगी लुहा इस पात उद्योग दा चंगा प्रवंध करंदे लई नेक्स्ट गोईशन टाटा आइरन एंड स्टेल कंपनी स्थापना किस दुवारा कित्ती गई है टाटा आइरन एंड स्टेल कंपनी स्थापना जम देश टी जी टाटा दुवारा कित्ती गई है ओफ्शन नमबर बी जा राइट आंसर जम सेद जी टाटा दुवारा कित्ती गई है ठीके तुसी याद रखना नेक्स्ट गोईशन अमीरा दी पुशाक किस कपडे नो के हाजान दा है राइट आंसर जी ओफ्शन नमबर C रेशमी अमीरा दी पुशाक रेशमी कपडे नो के हाजान दा है नेक्स्ट गोईशन M दा बाद पार्त दा सूती कपडे दा उद्योग केंदर पार्त दे किस प्रांत वेच स्तेता है Right answer आजी ओफिनन नमबर B गुजराद दे वेच M दा बाद पार्त दा सूती कपडे दा इवेच स्तेता Next जपान दाउ साक्का सहर केड़े उद योग लेई पर सिद्ध है हाँ जपान दाउ साक्का सहर कपड़े दे योग दे लेई फेमस ओफ्शन नबर A is the right answer नेक्स्ट गोईशन पंजावदे किस दो सूती कपड़ा उद योग दे नाम दसो हाँ जी पंजावदे किसे दो सूती कपड़ा उद योग दे नाम दसनेया राइट आंसेर है जी ओफ्षन नंबर A. अम्रिस सर अते लुद्याणा अम्रिस सर अते लुद्याणा दो फेमस उधियोगा जिडे सूती कपडे दिली फेमस हाँ नेक्स्ट कोईशन सिलिकान का टी केडे देश विच स्तेत्ता है राइट आंसेर है जी ओफ्षन नंबर D. उप्रोकत सारी सारे ही सूचना उधियोग दे विच त्यार होन वाले मोख जानतरा रेडियो, टेलिविजन, मोबाइल फोन अते कम्प्यूटर ठेके एतुसी याद रखना नेक्स्ट कोईशन संसार दा साब्तों वाद अबाद्धी वाला देश केडा है हांजी संसार, पूरे संसार दी गलो या संसार दा साब्तों वाद अबाद्धी वाला देश जी चीन, ओफ्शन नंबर B जा राइट आंसर चीन चीन वेच संसार दे किन्ने प्रतिशत अबाद्धी रहन दिया हांजी पूरे संसार दी किन्ने प्रतिशत अबाद्धी जी चीन देविच्चा राइट आंसर आजी ओफ्शन नंबर B उन्नी पॉइंट चार प्रतिशत नेक्स्ट गोईशन 2011 दी जन्गर्णा अनुसार अबाद्धी दे पक्खों पार्त दा संसार दे विच्च केडा स्थान है हांजी 2011 दी जन्गर्णा अनुसार अबाद्धी दे पक्खों पार्त दा संसार दे विच्च दूसरा स्थान है नमबर बी जा राइट आंसर नेक्स्ट गोईशन मारू थलां वेच बसों काट क्यों हुंदी है हाँ जी मारू थलां दी वेच बसों का टंग दा कारणा पानी दी काट ओफ्शन नमबर सी जा राइट आंसर नेक्स्ट गोईशन केंदर सास्तर सॉरी केंदरी सास्त पर देश दमन अटे द्यू दे, किस जेले वेच समी जंगल पाई जान दिया? राईट आंसर है जी, ओफ्षन नमबर ए दमन, हांजी दमन दे वेच सम्गाट जंगल पाई जान दिया? नैक्स्ट पोषिंँ, जनाकरना किनने साल बाद कित्ती जान दिया? हाँ जी पार्त विच जड़ी जान गलना हुई सी हुँ दोजर ग्यारांदे विच हुई सी ते किन्ने समय बाद कीती जान दिया राइट आंसर जी ओफ्शन नंबर बी दास साल बाद इंपोर्टेंट आई गोईशन जाद रखना नेक्स्ट गोईशन पार्त विच किस प्रांत विच साखरता दर सब्तों कट है राइट आंसर जी ओफ्शन नंबर बी बिहार बिहार दे विच साखरता दर सब्तों कट है नेक्स्ट गोईशन केंदर शास्त परदेश विच साखरता दर किस दी सब्तों जादा है हाँ जी जेकर असी केंदर शाषित प्रदेश देवीचे गाल करिये ता साखरता किस दर किस दी जादा है राइट आंसर है जी ओप्षन नमबर ए लक्षदीब लक्षदीब दी सप्तों जादा साकरता है अते दाधरा ते नगर हवेली दी सप्तों का टैवी तुसी याद रखना सप्तों का टैगी दाधरा ते नगर हवेली दी ते लक्षदीब दी सप्तों जादावा साकरता दर नेच्स्ट गोइशन, पार्त दे केडे राज़ विच्च लेंकन उपाथ साप्तों जाधा है राइट अंसर है जी, ओफशन नाबर B केरल्द विच्च नेच्स्ट गोइशन, तर्टी दे हिलननु असि की आख दे हैं? तर्ति दे हिल्लन नूँ असी की नाम दिनने यां जा की आख देयां ठीके की नाम दिनने यां थेली होनो राइट आंसर आजी, option number C, पुचाल तर्ति दे हिल्लन नूँ असी पुचाल केंने यां नेक्स्ट गोशन पुचा आलरी कॉड करन वाले जंतर नूं की केंदिया? Very important question Right answer आजी option number B, seismograph पुचा आलरी कॉड करन वाले जंतर नूं seismograph केंदिया? Next question उत्तरी अमेरिका वेच ओन वाले चकरवात नूं केडे नामनाल जानेया जान्दा है Next question Right answer आजी option number B, केडे जवाला मुखी वेच ओन वाले चकरवात नूं हरी केडे जवाला मुखी या जीदे वेच ओन कदे कदे लावा निकल दा रेंदा है Right answer आजी option number B, किरे या शेल जवाला मुखी Next question जेस जवाला मुखी दा निशान ता दिखाई दिन्दा है प्रांतु अस दे फटन वारे ते हास वेच कोई जिकर नहीं मिलदा असनूं केडा जवाला मुखी या जीदे जवाला मुखी या जीदे जवाला मुखी या जान्दा है Option number A, right answer, सुत्ता जवाला मुखी Next question जो समुंदरी लहर पुचा आल जवाला मुखी दा तीदे खिसकन आध तो पैदा हुं दिया उसनूं की या जवाला मुखी Next question जवाला मुखी किरिया किस परकार्दी आफ्थ है Right answer है जी, option number B, कुदर्ती आफ्थ Next question 11 स्तंबर 2021 अमेरिका विखे होया कातक 10 सती हमला किस परकार्दी आफ्थ सी 11 स्तंबर 2021 अमेरिका विखे होया कातक 10 सती हमला मुखी आफ्थ सी Option number A, right answer Next question फसला मुखा अते मुणुखा लई लोडिन्दे पानी साधन दी काट हो जाननू की कैंदिया Next question जादा बारिसां करके दर्यामा ते नदिया वेचे समरथा तो वदे रे पानी ओननू की आख दिया हांजी जादा बारिसां करके दर्यामा ते नदिया दे वेचे जेडी समरथा पानी दिवदे रे समरथा हो जान दिया तो अनू सी हड़दा नाम दिन्या Option number B is the right answer नेक्स्ट गोईशन, इतिहां असकाराने पार्ती तिहांसनू किन्ने केडे तिन कालां देविच वंड्या हुयाए राइट आंसर जी ओप्षन नमबरे पराचीन माद कालीन अति आधुनिक काल पराचीन काल, माद्ध कालीन काल अती आधुनिक काल देविच वंडया हुया है इतिहास काराने पार्तनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुन सतंतर राज कदो मनाया हांजी स्वादत खाने अवद नू सतंतर राज स्तारासों ताली स्वी दे विच बनाया option number is the right answer next question पार्त वेच आदुनिक कालदा रांब कदो होया मन्या जान्दाय पार्त दे विच आदुनिक कालदा रांब अठार्मी सदी दे विच होया मन्या जान्दाय option number is the right answer अठार्मी सदी दे विच next question सतारासो चौवी स्वी विच साप्तों पहला हैदरावाद विच किस ने सतंतर राजदी नी रखी हांजी सतारासो चौवी स्वी दे विच सब्तों पहला हैदरावाद विच निजाम उल मुल्क ने नीर किसी option number B is the right answer next question संसद पावण पार्थ विच कित्थे है right answer है जी option number A दिल्ली विखे संसद पावण पार्थ दे विच दिल्ली विखे स्थेत्ता next question East India कमपनी दी स्थापना कदों कित्ती गई हाँजी East India कमपनी दी श्रुवाद स्थापना कदों कित्ती गई right answer है जी option number B 1620 विचे कत्ती दसंबर 1620 नू इंगलेंड दे पापारियां दे Merchant Adventures ना दे ग्रुप ने केडे ग्रुप ने Merchant's Adventures ग्रुप ने East India कमपनी स्थापना कित्ती सी कत्ती दसंबर 1620 नू Next version वासकोडी गामा कित्तों दा वस्नीक सी हाँजी वासकोडी गामा पुर्त गाल दा मस्नीक सी option number C is the right answer Next version सहाइक संदी परनाली किसने शुरू कित्ती Right answer है जी option number B Lord Welgelly ने Lord Welgelly ने सहाइक संदी परनाली शुरू कित्ती सी Next question हैदर अली ने स्तंतर मैशूर राजदी स्थापना कदों कित्ती हाँजी हैदर अली ने स्तंतर मैशूर राजदी स्थापना स्तारांसो कार्ट स्वीर विच किती सी option number D is the right answer Next question टीपू सुल्थान कौन सी हाँजी टीपू सुल्थान कौन सी मैशूर दा सास्क हैदर अली दा पुत्तर सी मैशूर दा सास्क सी गा हैदर अली त्यो दा पुत्तर सी टीपू सल्थान option number A is the right answer Next question लेप्स दी नित्ती केस गोवर्नर जर्नल दे समे रंब कित्ती गई हाँजी लेप्स दी नित्ती केड़े गोवर्नर जर्नल दे समे रंब कित्ती गई सी right answer आजी option number C लाड डल होजी दे समे Next question करनाटक दे तिन युद्ध जिन्ना विचकार हुए हाँजी सौरी करनाटक दे तिन युद्ध किन्ना दे विचकार हुए सी right answer आजी option number A अंगरेज आते फरासी इसियां दे विचकार Next question वासकोडे गामा पार्थ विच सब्तों पहला कित्ते पहुँचेया right answer आजी option number A काली कट काली कट दे विच पहुँचे सी वासकोडे गामा पार्थ दे विच सब्तों पहला Next question सिराज उद दोला कित्तों दा नवाव सी right answer आजी option number A बंगाल दा सिराज उद दोला बंगाल दा नवाव सी Next question regulating act कदो पास होया right answer आजी option number C स्तारांसोत हे तरिस विदे विच जै Next question Pist India Act कदों पास होया right answer आजी option number A बंगाल दे दा आर्थे कीतिया चान लगिया right answer आजी option number B अठारांसोतर विच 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 पार्थे कीतिया चान लगिया right answer आजी option number C करण वालिस ने अग्रेजी प्रसासंदे विच कानूनी विवस्था ते सांती स्थापित करण दे लईकारन वालिस ने प्रसादी पुलीस विपाग वेच सुधार कीता next version स्तारांसोतर हेत्तर रेलेटिंग अठ अनुसार केस बेरा सहर वेच सरबुच दालत दी स्थापिना कीति गई right answer आजी option number D कौल कत्ता दी विच स्तारां सोते हित्तर रेलेटिंग एक्ट अनुसार कोलकत्ता देवीच सर्बुच दालत दी स्थापना किती गीजी नेक्स्ट गोशन लार्ड विलियम बेंटिंग ने थारां सो बत्तीस वी वेच बंगाल वेच केडी प्रथा दी स्थापना किती हाँजी लार्ड विडियम वेंटिंग ने जूरी प्रथा ओफ्षन नम्बर एज राइट आंसर जूरी प्रथा ठीके तुसी यादरखन जूरी प्रथा ठारांसो बत्तीस वी देविच्छ स्थापी दे किती सी बंगाल देविच्छ पुलीस प्रवंद वेच्छ सुदार केस गवर्नर जर्नल ने किता हाँजी पुलीस प्रवंद देविच्छ सुदार राइट आंसर जी ओफ्षन नम्बर सी लार्ड करण वालिस ने किता सी साप्तों पहला सारबुच अदालत दी स्थापना कित्थे कित्ती गई नेक्स्ट वेशन लार्ड करण वालिस ने स्थारां सो तरण में इस्वी वेच्छ बंगाल अते विहार्द प्रांता में पुली लंगान लेई केडा परवंद शुरू कित्ता राइट आंसर जी ओफ्षन नम्बर सी स्थाई बंदो वास्त दा लार्ड करण वालिस ने स्थारां सो तरण में इस्वी दे वेच्छ बंगाल अते विहार्द प्रांता दे वेच्छ स्थाई बंदो वस्त दा प्रवंद कित्ता सी नेक्स्ट गोशन स्थाई कारण किन्ना नूपू मीदे मालकबना अदित्ता ग्या राइट आंसेर है जी ओफ्षन नंबर डी जिमीदारन जिमीदारन पू मीदे मालकबना अदित्ता यसी स्थाई दे कारण स्थाई बंदो वस्त दे कारण नेक्स्ट गोशन रयात्वडी लगान परवंद दे दोसानू दूर करनले केडा लगान परवंद शुरू कित्ता गया रयात्तवडी लगाण परवांद दे दोसानु दूर करंदे लई महलवाडी परवांद शुरू कित्ता ग्याँ ओफ्शन नम्बर बी एजा राइट आंसर नेक्स्ट वोशन केसपुमी लगाण परवांद विच्च किसानानु जमीन दे मालकबन आदित्ता ग्या रैट आंसर आजी ओफ्शन नम्बर ए रयात्तवडी परवांद दे विच्च किसानानु जमीन दे मालकबन आदित्ता ग्यासी नेक्स्ट वोशन नील दी खेत्ती करनवाळे किसानाने नील उत पादंदे वाद्द लगाण लगाणले केडा विदरू कित्ता रैट आंसर आजी ओफ्शन नम्बर भी नील विदरू कित्ता नेक्स्ट वोशन केडा पूमी परवांद पिंडदे सुमुच्चे पाई चारे नाल कित्ता जान्दा सी रैट आंसर आजी ओफ्शन नम्बर दी महलवाडी परवांद मेहलवडी परवंद पिंडदे समुच्चे पाई चारेली कित्ता जान्दासी Next question नील विदरू केडे राज्जां विच फैल्लया हाँजी नील विदरू बंगाल अते विहार ए अते बी दोमय राज्जां विच फैल्लया Next question आदिवासी लोग जो कभील्यां विच रेंदे सान उन्ना दै समाज नू की केहा जान दै हाँ जी आदिवासी लोग जडे कभील्यां विच रेंदे सी उन्ना दै समाज नू कभाईली समाज केहा जान दै option number B is the right answer next question option number D is the right answer next question उत्तरपूर्वी खेतर वेच साप्तों पहला किस कभील्ये दुवारा विद्रो किता गया हाँ जी उत्तरपूर्वी खेतर दे वेच साप्तों पहला खासी स कभील्ये दुवारा विद्रो किता गया option number A is the right answer next question चोटा नागपुर इलाक्य वेच सब्तों पहला केड़े कभीले दे लोका नुवारा अंगरेज्जा विरोध विद्रो कित्ता गया राइट आंसर है जी ओफ्षन नंबर D. कोल कभीले चोटा नागपुर इलाक्य दे वेच सब्तों पहला विद्रो कित्ता गया सी अंगरेज्जा दे विरोध next वोषन kभाईली मुंदा कभीले दे लोक किसे हांजी kभाईली मुंदा कभीले दे लोक किस व्यक्ती नूँ परमातमाध दुत्तमान दिसान आघांजी केड़े व्यक्तिनू परमातमादा दुत्मान दे सिगे कबाइली मुणडा कभीलेदे लोका राइटानसर आजी ऑफशन नमबरे बिरसा मुणडानू बिरसा मुणडानू परमातमादा दुत्मान देसं next question शोटा नागपुर इलाके दे खरोध कबीला जो दो लोकाने अंगरेज्जां विरोध विदरोध कदों शुरू किता शोटा नागपुर इलाके दे खरोध कबीला दे लोकाने अंगरेज्जां विरोध कदों शुरू किता अंगरेज्जां दे विरोध कदों शुरू किता सिगा राइट आंसर आजी ओफ्शन नंबर सी 1846 वी दे विच्छ नेक्स्ट गोशन गोण्ड पील संथान ते मिजो कबील्यां वेच किस कबीले दी गिनती सब्तों बाद है राइट आंसर आजी ओफ्शन नंबर इगोण्ड कबीले दी नेक्स्ट गोशन थारा सवा चोंतीस वी वेच टी कमपनी दी स्थापना कित्थे कित्ती गई सी हांजी कोशन बहुँ जादा इंपोटन ने सो वीडियो नू पुरे त्या अंदेनाल देखना जे करता अनू कोशन नहीं भी आरे टेस्ट दे अकॉडिंग थारा सो चोंतीस वी वेच टी कमपनी दी स्थापना कित्थे कित्ती गई राइट आंसर है जी ओफ्शन नंबर भी असान देविच नेक्स्ट गोशन बुनाटी नील कदों त्यार होन लगा हांजी बुनाटी नील कदों त्यार होन लगया सी राइट आंसर है जी ठारा सो उनासीस वी देविच थारां सो नासी स्वीदे विच बुनाटी नील त्यार होन लगया नेक्स्ट पोईशन पार्थ वेच जुलाहियां दुवारा कपडा त्यार करन लई पहला किस चीज दी बर्तो किती जांदी सी राइट आंसर है जी ओप्शन नंबर बी का अधे रेशियां दी हांजी का आधे रेशियांदी वर्तो किती जांदी सी जुलाहियां दुवारा कपडा त्यार करन दे लई नेक्स्ट पोईशन पाटसन उद्योगदा पहला खार खाना कदो स्थापित किता गया पाटसन उद्योगदा पहला खार खाना थारांसो चरंजास्वी देविच स्थापिती किता ग्यासी ओफ्षन नमबर B is the right answer थारांसो चरंजास्वी देविच बंगाल देविच बंगाल देगेडे सहर देविच सेरमपुर देविच एवि तुसी याद रखना नेक्स्ट गोशन पाठसन दे उद योग वेच केडियां वास्तुमां त्यार कितियां यांदिया सन। हांजी पाठसन दे उद योग दे वेच बोरियां टांट अते गलीचे त्यार कितियां यांदे सी Option number D is the right answer उप्रोकत सारे Next question पार्ती लगूद योग दुवारा त्यार कितियां वास्तनादी कीमत क्यों बद हुन्दी सी पार्त वेच कॉफी दा पहला वाग कदो लगाया गया हांजी पार्त दे वेच सबतों पहला कॉफी कदो लगाया गया Option number E is the right answer 1840 वी देविच Next question अंग्रेजी राजतों पहला पार्ती पेडू लोग कांदे मोख कित्ते केडे सन जा लोग कांदी आर्थिकता दार की सी Right answer जी option number D you प्रोकत सारे खेती वाडी दर्जी मोची आद हें अंग्रेजी राजतों पहला पार्ती पेडू लोग कांदे मोख कित्ते सान ते एस तों इलावा तर्खाना दा काम जुलाहा दा काम जेडे जुलाहे काम कारदे सी ओवी एदे विच्च ही आदा सी जानी के खेती वाड़ी तर खानना दा कम दार्जी, मोची, जुलाहा, कम आध एस दे विच्चोंदे सान, केर दे विच्चोंदे सान, अंग्रेजी, राज्तो, पहला पार्ती, पेड़ू लोग काने मोख कित्ते आदे विच्च नेक्स्ट गोशन, बिगगा किसनू कैन्दे हन? बिगगा किसनू कैन्दे हां? राइट अंसर है जी ओफ्चन नंबर बी, जमीननू मापन दियका आईनू, बिगगा कैहा जान्दाय्यव Next question, इतिहां ऐसकार सावरकर अते अशोक महता ने 1477 विद्रोनू की नाम दित्ता? Right answer जी ओफ्षन नमबर ए स्तंतरता संगराम नाम दितता इतिहांसकार सावरकर अतेशोक महता ने 1477 विद्रोनू नेक्स्ट वोगिषन जान लारेंस अते जान सीले ने ठारांसु स्तवगजा इस्वीदे विदरोनु की नाम दितां। नाना साहीव अंगरेज्जाँ दे विरोध क्यों होई? क्योंकि लाडल लोह जीने उन्नाधी पेंशन बांध करदेती सी option number A is the right answer लाडल लोह जीने उन्नाधी पेंशन बांध करदेती से एसलाई नाना साहिव अंग्रेज़ाने विरोध हो गई सी next question जेकर कोई पार्ती राजा संतान हीन मरचांदा सी तास दुवारा गोदले पुत्तर नुँँँग्रेज औस ता उत्तरादिकारी नहीं मान देसान एस नित्ती नुँँग्रेज़ाने की नाम जत्ता राइट आंसेर हैजी option number A लेप्स दी नित्ती option number A is the right answer next question next question थारा सोस्त वंजा इस वीदे विद्रो तों वाद एक न्वंबर उन्नीसोट वंजानू इंग्लैंड दी महाराणी विक्टोरी आदवारा पार्तियानू केडियां दो कोई दोस हूलतां देत्नी आगियांस युणना दी नाम दस्तू राइट आंसेर हैजी option number option number C is the right answer A आते B दो में जानके पार्तियानू जोगता देदा आर्ते सरकारी नौकरियां ते लगोण आते पार्तियानू परशाशन वेच उच्चे ओंदियां ते लगोण next question आवद जेड़ा की आजकाल उत्तर परदेश देविच्चा नू अंग्रेजी राज वेच्च कदो शामिल किता आग्या सी राइट आंसेर हैजी option number C अठारांसोस पंजाई स्वी देविच्च आवद नू अंग्रेजी राज देविच्च थारांसोस पंजाई स्वी देविच्च मिलाया ग्या सी next question थारांसोस त्वंजाई स्वी देविदरू समे लख नव केड़े राज दी राजता नीसी राइट आंसेर हैजी option number A आवद दी ठीके आवद दी राजता नीसी लख नव next question अंग्रेजी सैना वेच्च पार्ती सैनिक बाद तों वद की सोंदे तक पहुंच साकदे सान next question लाइड विलियम बेंटिंक दुवारा पार्ती समाज वेच्च कीत्ता गया कोई एकसदार लिखो राइट आंसेर हैजी option number B सती प्रथा नू बंद करना लाइड विलियम बेंटिंक दुवारा पार्ती समाज वेच्च कीत्ता गया कोई एकसदार जीदे विच्चों हैगा सती प्रथा नू बंद करना next question थारांसुस्त वंजाइस्वी दे विद्रोधे पंजाब वेच्च केड़े केंदर सन थारांसुस्त वंजाइस्वी दे विद्रोधे पंजाब वेच्च केड़े केंदर सन next question next question next question next question थारांसुस्त वंजाइस्वी दे विच्च जेड़ी पार्त वेच्च सिख्च्च दे शुदा अरले केंदर सन ओजे परदा अनसान लॉर्ड मेकाले option नमबर बी जा राइड अनसर लॉर्ड मेकाले परदा अनसान थारांसो पंजाइस्वी दे विच्च पार्त दे विच्च सिख्च्च दे सुदार ले जेड़ी कमेट्टी भिनाई गी सी नेक्स्ट वोशन लार्ड मेकाले ने केडी सिख्च्च दे पाकवेच फैंसला ले जा राइड अनसर अजी ओफ्चन नमबर बी जा राइड अनसर अनसर अजी ओफ्चन नमबर बी सर सयाद एहमद खाने उन्नीमी सदी विच इसलामी समाज तेतारंबे चुसदार करंदे लाई अलीगण अन्दोलन सर सयाद एहमद खाने चलाया आजी जेकर वीडियो चंगी लाग दियो वे ता प्लीज लाइक अते शियर जरूर कर देया नेक्स्ट वोशन अलिगाण मुसलिम विशव विद्याल्यादी पहली चांसलर कौन सी? राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर डी सुल्तान जाहां बैगम सुल्तान जाहां बैगम अलिगाण मुसलिम विशव विद्याल्यादी पहली चांसलर सी नेक्स्ट वोशन रामा क्रिशन मिशन दी स्थापना किस ने किती? हाजी रामापना सुवामी विविक्का नंद ने किती सी ओफ्षन नम्बर दी जा राइट आंसर नेक्स्ट गोशन 1923 वी विच केडी कमेटी दीश फार्ष दुवारा प्राइमरी सिख्यानू लाजमी किता गया राइट आंसर अजी ओफ्षन नम्बर दी हर्तोग कमेटी दी शिफार्ष दुवारा 1923 वी विच हर्तोग कमेटी दी शिफार्ष दे प्राइमरी सिख्यानू लाजमी किता गया नेक्स्ट गोशन अंग्रेज़ा दुवाराच लाइगी सिख्या प्रनाली सिख्या प्रनाली दीन केडी पाशा दी सिख्या ते जादा जोर दित्ता गया राइट आंसर अजी ओफ्षन नम्बर बी अंग्रेज़ी पाशा जेडी अंग्रेज्जां दुवराच लाईगी सिख्या प्रनाली सी ओधे विच अंग्रेजी पाशाती सब्तुन ज्यादा जूर दित्ता है यासी नेक्स्ट गोशन 1915 विच इस्ट इंडिया कंपणी ने मदरास विच केड़ा स्कूल खोल लिया राइट आंसर है जी ओफ्शन नंबर बी सेंट मेरी चैरेटी स्कूल हाँजी सेंट मेरी चैरेटी स्कूल 1915 विच इस्ट इंडिया कंपणी ने मदरास देविच खोल लिया सी नेक्स्ट गोशन राज राम मोहन राई ने वियाकरन पंगोल खोल विग्यान अते बीजिग नेत दिया पुस्कता केड़ी पाँ शाधिविच लिखिया राइट आंसर है जी ओफ्शन नंबर बी बंगाली पाँ शाधिविच नेक्स्ट गोशन पार्थवेच डियेवी सिख्या संस्थामा किस दी स्थापित कितियां गईया राइट आंसर है जी ओफ्शन नंबर ए स्वामी दियानन सर्शबती ओफ्शन नंबर ए जा राइट आंसर नेक्स्ट गोशन अंग्रेज्जां कोलों हिंदू पुनर्विया कानून किस दे जतना साधकां पास करवाया गया राइट आंसर है जी ओफ्शन नंबर डी इश्वर चंदर विद्या सागर इश्वर चंदर विद्या सागर दुवारां ग्रेज्चा कोलों पुनर्विया कनून पास करवाया ग्यासी बहती शोटी उमर वेच व्याका रंदी प्रथानू की कहन्दे अन? राईट आंसर जी ओफ्शन नमबर बी बाल्विया बाल्वया सती प्रथा जाती प्रथा प्रून हत्या नू समुही क्रूप वेच की याख्या जान्दाए राइट आंसर है जी ओप्षन नंबर बी समाजिक बुराण्या समाजिक बुराण्या नू खतम कारन लई तह जी वुल इक लौक अखवार केसने कड्या सी आजी समाजिक बुराण्या नू खतम करन दे लई अखवार सार्श सेयाद एहमद खाने कड्या सी अंग्रेजा विरोध ना मिल वर्तन सव देसी यते बाईकाट अंदोलन सब्तों पहला किशने शुरू कित्ता अंग्रेजा विरोध ना मिल वर्तन सव देसी यते बाईकाट अंदोलन नामतारी मुखी सात्तगुरु बाबा राम सिंग जी ने शुरू कित्ता सी सिंग सबा लेहर दी नी रखी गई एस दे पहले परदान कौन बने सान राइट आंसे रैजी ओफ्शन नमबर डी ठाकुर सरदार ठाकुर सिंग संदावालिया नेक्स्ट गोईशन विद्वा पुनर भिया एक्ट कदों पास किता गया हाँजी विद्वा पुनर भिया एक्ट थारांसोश पंजाइस विदे विच पास किता गया ओफ्शन नमबर सी जा राइट आंसर नेक्स्ट गोईशन उन्नीमी सदीदेवास समाज सुदा रखधा नादसो जिसने इस्तिरियां दी हालत सुदा रणले नीमी जातीदियां लड़कियां देले पून्ने विखे स्कूल खूल लेया राइट अंसर आजी ओफ्षिन नंबर D महातमा जोत्तीवा फूले नेक्स्ट गोशन उन्नी में सदी दे महारास्टर दे समाज़दारक गोपला हरी देश मुखनू होर केडे नामनाल जानेया जान्दा है राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर ए लोग हितकारी उन्नी में सदी दे महारास्टर दे समाज़दारक गोपला हरी देश मुखनू हुलोक हितकारी दे नामनाल जानेया जान्दा है नेक्स्ट वोशन और समाज़दारक दानाम दसो जिस दे जतना सदकां सरकार दुवारा अठारा सबहत्तर इस्वी वेच कानून पास करके दूसरे ब्याते पवंदी लगाई गई राइट आंसर है जी केसव चंदर सोन दे जतना सदकां सरकार दुवारा अठारा सबहत्तर इस्वी वेच कानून पास करके दूसरे ब्याते पवंदी लगाई गई जी नेक्स्ट गोर्शन अनांद वियाज जान सवा रुपई वेच वियादी प्रथा किसने चलाई हाँ जी अनांद वियाज जान सवा रुपई वेच वियादी प्रथा सात्त गुरु राम सिंग जी नामतारी ने चलाई सी ओप्षन नंबर A जा राइट आंसर नेक्स्ट गोर्शन जोतिवा फुले दुवारा नेमी जाती दे लोकां दी हालत सुधारन लई कीते कारजां करके उनानू केडी उपादी दित्ती गई सी राइट आंसर है जी ओप्षन नंबर A sorry B महात्मा महात्मा दी उपादी दित्ती गई सी जोतिवा फुले नू क्यों दित्ती गई सी नेमी जाती दे लोकां दी हालत सुधारन लई कीते कारजां करके नेक्स्ट गोर्शन आंदर परदेश दे औसमान व्यक्ती दा नादसो जिसनू समाज सुधार करके पैगंबर दी उपादी दित्ती गई सी हाँ जी समाज सुधार करके पैगंबर दी उपादी दित्ती गई सी वीर सिलिंगम नू ओफ्शन नमबर A is the right answer नेक्स्ट वर्शन हवा विच सब्तों जादा गैंस केड़ी पाई जान दिये राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर B नाइट्रोजन हवा दे वेच सब्तों जादा गैंस जड़ी पाई जान दिया नू नाइट्रोजन के जान दावा नाइट्रोजन पाई जान दिया वाजू मंडल दिया तैहा दे नादस्तो हाँ जी वाजू मंडल दिया तैहा वाजू मंडल दिया तैहा दे नाम है गया सांत मंडल, सम्ताप मंडल, मदवर्ती मंडल, अते ताप मंडल. राइट आंसर है जी, ओफ्शन नंबर. हांज इते ओफ्शन नंबर डी चौनां सी उपरोकत सारे, उपरोकत सारे ही वाजु मंडल दियां तैहाँ दिनामा. सौरी इते मिस्टेक देली, उपरोकत सारे ही वाजु मंडल दियां तेहां देनामा बाई चांस वैस्ता पेपर दे वेचे इस्तरा नहीं हुगा जे हुंदा विया तो तुसी जेस्तरा हो दो ओप्षन देती हों या ओप्षन नम्बर C ए लगावनिया नेक्स्ट वोर्शन बाता वरंदे केस आंग वेचे साप्तों बाद अदला वदली हुंदी रहन दिया राइट आंसर है जी ओप्षन नम्बर C वाजु मंडल वाजु मंडल दे वेचे साप्तों बाद अदला वदली हुंदी रहन दिया नेक्स्ट वोर्शन समोग केस नू कहन दे हान राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर C, A यते B दो मानू जानी कि तौंदते तुमेनू सुमोग केंदेया तौंदते तुमेन जेडा मिश्रन बाने आंदा उनू सुमोग केंदेया नेक्स्ट गोईशन वाजु मंदल दी सब्तों हेटली पर्त दा नादसो आजी वाजु मंदल दी सब्तों हेटली पर्ता असानत मंदल आफशन नमबर A जा राइट आंसर असानत मंदल नेक्स्ट गोईशन वाजु मंदल दा केडा पाग हवाई जहाँ जान्दी ओ डान ले योग है राइट आंसर जी आफशन नमबर D समताप मंदल सम ताप मंडल वाजु मंडल दाओ पागा जेडा हवाई जा जानी उडाम दे योगा नेक्स्ट कोईशन योन पार्त किन्या हानिकारक किरनान। तर्ती ते योन तो रोक दिया आइन मंडल केया जान्दाई ताब मांदी हेट ली तैनू पाणी दा जुमाओ अते अबाल दर्जा किनना होंदाई बेरी इंपोर्टन्ट कोईशन हाँजी पाणी दा उबाल दर्जा होंदाई जीरो डिग्री सेंटीग्रेट अते उबाल दर्जा होंदाई सो डिग्री सेंटीग्रेट जनी के option number C is the right answer Next question तुरूबावाल चलनवालियां पोनानू की की हाजान्दा है हाँजी जडियां पोनान तुरूबावाल चल्दियां अनूनानू की की हाजान्दा है तुरूबावाल चलनवालियां पोनानू पच्छमी पोना की हाजान्दा है Option number B is the right answer Next question बपारक पट्टी पाच्छमी पोनानू थोर के नाम दित्ता जान्दाई हांजी बपारक पट्टी पाच्छमी पोनानू होर स्थाई पोनादा नाम दित्ता जान्दाई option number A is the right answer next version तुरूवा बलनो 65 अक्सांसा वाल चलनान वालियां पोननानू की नाम दित्ता जान्दाई right answer जी option number option number option number B is the right answer पाच्छमी पोनना तुरूवा बलना 65 अक्सांसा वाल जडियां पोनना चाल दियां मोननानू पाच्छमी पोनन दनाम दते जांद वैसी जातर तो नू आफ्शन दे पी चे भी आ सक्ता पाच्छमी पोनन दे जगा ते तुरुबी पोनना जे करतो नू तुरुवुपोनateurs अन्दवा तो तो तुसी तुरुबी पोनन नू ही option टिक करोंगे जे करत्रू भी पहुना नहीं अंदा उस्तो बाद ही दूसरी पच्छमी पहुना दे टिक करूंगे नेक्स्ट गोईशन कोडे दे एक सांस के सनू केहा जान्दा है हाँ जी कोडे दे एक सांस सांत मंडल पेटियानू केहा जान्दा है नेक्स्ट गोईशन चक्करवातां दे कारण आणवाली वर्खानू की कैन्दे हैं चक्करवातां दे कारण आणवाली वर्खानू चक्करवाती वर्खा कैन्दे नेक्स्ट गोईशन इकको जहे वाजुदाव केंद्रानू मिलाणवाली रेखानू की कैन्दे हैं हांजी इकको जहे वाजुदाव केंद्रानू मिलाणवाली रेखानू साम वाजुदाव रेखा जां आईसो वार केहा जान्दा जानिके ओफ्षन नमबर सी जा राइट आंसर ए अते बी दो में नेक्स्ट वोर्शन पौनना केडे खेत्रां तो केडे खेत्रां वालनू चाल दिया हन। राइट आंसर एजी ओफ्षन नमबर सी वाजुदाव दे खेत्रां तो काट दाव दे खेत्रां वाल। नेक्स्ट वोर्शन पौम अद रेखा वालनू चलन वालियां पोनना की नाम दित्ता जान्दा है राइट आंसर एजी ओफ्षन नमबर सी ब पार्क पोनन। पूमद रेखा पांज डिगरी उपर तों पांज डिगरी दखनक सांस तक काट वाजु दावदी पेट्टी बान जान दिया तीके जी उसनू की केंदेया राइट आंसर आजी ओफ्षन नबर ए डौल डर्मस केंदेया नेक्स्ट पोशन हवाविच हार समय थोड़ी बहुत मात्रावेच पाणी देजो काण हुं देया उन्हानू की केंदेया राइट आंसर आजी ओफ्षन नबर डी पौन नादी नमी केंदेया नेक्स्ट पोशन तर्ती उत्ते जाल किन्ने प्रतिशत आते थाल किन्ने प्रतिशत उमीद कर दिया कि इस कोशन आंसर तो नुसार आणू पता हुगीगा पाला आगा तरती दे ठीक है जी तरती दे उत्ते कहत्थर प्रतीशत जाला अते नत्तिप्रतीशत थाला नेक्स्ट कोस्ट विसाल चाल पंड़ार कैसनों किया जान्दा है हाजिya विसाल चाल पंड़ार महां सागराण किया जान्दा ओष्चन नमबर B is the right answer Next version पार्त दे दख्ण वेच लगदत महासागर दा नान लिखो अजी पार्त दे दख्ण देविच केड़ा महासागर लागदावा Right answer आजी option number ए हिंद महासागर Next version 17 बड़े ते 17 शोटे महासागर दा नाम दसो Right answer आजी option number ए, साग्तो वड़ा महासागरा, सांत महासागरा, अथे साथो शोटा महासागरा, अर्क्टिक महासागर. Next question, महासागरी जालदियां किनिया गतिया हन। हाँजी माहा सागरी जाल दियां किन्या गतिया हुंदी याने राइट आंसर है जी ओफ्शन नबर सी तेन्न केडियां केडिया हुंदी याने लहरां सागरी तरामा अते जवार पाटा नेक्स्ट वोर्शन लंडन दी बंदरगा किस नधी दे कंडे उपर है लंडन दी बंदरगा टैम्स नधी दे कंडे उपर हुपर हुप्शन नबरे इस राइट आंसर नेक्स्ट वोर्शन लहर दी साप्तों बादु चाहिते वादतों वदडूंगा इनूं की केहा जान्दा है आजी वदतों वदडूंचाहिते वादतों वदडूंगा इनूंलेःर्दा गर्थ केहा जान्दा ओप्शन नमबरे इस राइट आंसर next question केडे सागर्दान पारत देश दे नाते पिया राइट आंसर आजी ओप्शन नमबर हाँ जी, केड़े नाम दा सागर, पार्थ सागर दे नाम दे पिया option number is the right answer, हिंद महा सागर ठीकी, हिंद महा सागर दा नाम, पार्थ देश दे नाम दे पिया राजपाल दा कार्जकाल किन्ना हुंदा है? हाँ जी, राजपाल दा कार्जकाल किन्ना हुंदा है? option number B is the right answer पांज साल दा हुनदा है ठीके जी next question राजवीदा अंसवादे मेंबरानू की केहा जान्दा है राजवीदा अंसवादे मेंबरानू L M L ने केहा जान्दा है option number A is the right answer next question लोग काने समूनू वकवकटां गनल संपर्क करन्नू केहा जानदा है हाजी लोग कान इस मून वाकवाक टांगना संपर्ग करन नू जनतक सचार केहा जानदा है option number B is the right answer जनतक सचार next question जनतक सचार दा सब्तों वादमात पुर्णमाद्यम केड़ा है जनतक संचारदा सब्तों महत्त पूर्ण माध्यम प्रेस जानी के मीडिया है Option number B is the right answer Next question सूचना दिकार सब्तों पहला किते पास किता गया हाँ जी सूचना दादिकार सब्तों पहला राजस्थान सुर्कार दुबारा साल दो जार दे विच पास किता गया सूचना दादिकार राजस्थान सरकार दे दुबारा Next question किसे वी वस्तों वादतों वाद बेच्चन लई उत पादक किस चीज़ दा सहार आलिन दे ने हाँ जी होनसी गाल करांगे economics दी किसे वी वस्तों वादतों वाद बेच्चन दे लई जड़े उत पादक होन दे या ओ केडी चीज़ दा सहार आलिन दे या राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर A जा राइट आंसर बिगी आपन दा Next question जानतक संचार दी सारी कारबाई किस प्रती होनी चाही दिया जानतक सरकार दी जड़ी सारी कारबाई या ओह लोक पलाई हित दे लई होनी जाही दिया ओफ्शन नमबर A जा राइट आंसर Next question समाजिक पलाई लई केडे बिगी आपन वर्ते जान दे हन उन्ना दे नाम लिखो राइट आंसर है जी समाजिक बिगी आपन जिमे पुरून हत्तेया ठीके जी पुरून हत्तेया रूकन लई बिगी आपन ओफ्शन नमबर A जा राइट आंसर Next question समाज विच परचले ते समाजिक बुराई यान दे नाम लिखो हाँजी एडिया संसार दे विच परचले ते समाजिक बुराई याने उन्ना दे नाम लिखो राइट आंसर है जी आप्शन नमबर D उप्रोकत सारे दहेज प्रथा वी एक समाजिक बुराई है गरीब भी एक समाजिक ब्राई है इस तो इलावा लिंग समानता थे आन पड़ता भी एक समाजिक ब्राई है Next question समाज दी मुडली काई केडिया हाँजी समाज दी मुडली काई परिवारनों मन्या जान्दा है Option number is the right answer Next question लिंग समानता तो की पावै हाँजी लिंग समानता तो पावा rage Next question सती प्रता दाविरोध सब्तों पहला केस दुवारा कित आया सी सती प्रता दाविरोध सब्तों पहला सुआमी देयानन्द सर्ष्वती दुवारा कित आया सी Option number is the right answer Next question 2011 दी जननकान ना अनुसार लड़कियां दी कॉल गिनती दा किनने प्रतिसत स्कूल पढ़न जानदा है हाँजी 2011 दी जनकान अनुसार किनने प्रतिसत लड़कियां स्कूल पढ़न ने राइट आंसर है जी ओप्शन नमबर डी तेई प्रतिसत Next question सरकारवलों लड़कियां दे विया लई किननी उमर निश्चित किती गईया हाँजी लड़कियां दे विया लई सरकारवलों अठारा साल उमर निश्चित किती गईया Next question आरिया समाजदे संस्थाप कौन संथ हाँ जी आरिया समाज दे संस्थाप कौन ने स्वामी द्यानांत सर्स्वती ओफ्शन नमबर एजा राइट आंसर ते इन्यानी सब्तों पहला सतीपरता दा विरोध किता सी नेक्स्ट गोईशन वड़े पदर दे चीज़ां खरीदन दे तंदेनू की किहा जन्दा है हाँ जी जीड़ा थोक दा कम करदा वा ओस दिकान दरनू थोक विक्रिता किहा जन्दा है ओफ्शन नमबर एजा राइट आंसर नेक्स्ट गोईशन विक्रिता किसनू कहन दे हन हाँ जी विक्रिता किसनू कहन दे हन ओफ्शन नमबर डी जा राइट आंसर चीज़ां वेच्चन वाले नू विक्रिता चीज़ां वेच्चन वाले नू कहन दे हन next question विक्रेता किन्नी तरादे हुन्दे हन हाँ जी विक्रेता किन्नी तरादे हुन्दे है विक्रेता दो तरादे हुन्दे है केड़े केड़े हुन्दे है हाँ जी दो तरादे हुन्दे मतलब option number A, right answer एक उन्दा परचोन विक्रेता ते दोजाओं दा थोक विक्रिता ठीके जी ए तुसी याद रखना नेक्स्ट वोशन जेड़े विक्रिता अपनिया चीजा जगा जगा ते को मुफिर के बेच देहन ओनानू की केहा जन्दा है हाँ जी ओनानू क्या जन्दा अस्थायर परचून विक्रिता ओफ्शन नम्बर सबांधित हरेक चीज एक ही थाते वेच देहन ओनानू केड़े विक्रिता किया जन्दा है हाँ जी ओनानू क्या जन्दा है जी सूपर वजार जान डिपार्टमेंटल स्टोर ओफ्शन नम्बर एज राइट अंसर नेक्स्ट गोशन मंडी जा वजार वेच दलाल दा काम कौ जी ओन भी पारी ओफ्शन नम्बर एज राइट अंसर नेक्स्ट गोशन जिस था तो असी कानक खरीद देहां और उसनू केड़ी मंडी केहा जन्दा है राइट आंसर एजी ओफ्शन नम्बर भी अनाज मंडी ठीके जी हाजी उनमें तो अनू क्या सी कि लास्ते विच मैं पुछारी ओन भी ली काल लाली वीडियो देविच तिनना इसा तुनम्ब्र भी तर टो जी ओन्र पुछी कोमेंट वाक्स देविच देना हो विचात ऑन्र तू नम्डी कर्बर भी तर तीनू दो ब्राबर भरबा गादेविच वंड दीए उस दीना उस्टिवानश तुन स पॉक्स देविच जरूर दास देना जेकार वीडियो चंगी लगी हो वेता प्लीज वीडियों लाइक कते शियर जरूर कार देना तानवाजी